Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, अधिकांश डीएफ ये पूछती है कि जिस प्रकार हम अपने डीएम को प्यार करते हैं, उसके बारे में सोचते हैं, विचारते हैं, चौबीसों घंटे वो हमारे दिलो दिमाग में छाए रहते हैं, क्या ऐसा ही डीएम भी हमारे बारे में सोचते हैं? डीएम अपने डीएफ के बारे में क्या सोचते हैं, उनका प्यार उनके लिए कैसा होता है, आज इसी विषय पर बात करेंगे। क्योंकि आज ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ ताकि आप जान सकें कि आपके डीएम आखिर आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनका प्यार आपके लिए कैसा होता है। तो आइए जानते हैं इसके विषय में। फर्स्ट है अधूरापन। ट्विन फ्लेम्स को हमेशा अधूरापन महसूस क्यों होता है? जब तक उसका पार्टनर यानी कि उसका ट्विन उसे न मिला हो, क्योंकि उसकी सोल हमेशा अपने सहयोगी आत्मा को ढूंढती रहती है और जब वो उसे मिल जाता है तो वो कंप्लीट हो जाती है। जिस प्रकार डीएफ को ये लगता है कि वो एक अधूरेपन में है और जब वो डीएम से मिलती है तो उसे ऐसा लगता है कि वो कंप्लीट हो गई, पूर्ण हो गई, उसका अधूरापन मिट गया। वैसा ही भाव डीएम के मन में भी होता है। उनकी सोल भी अधूरेपन में होती है, वो भी अपनी सहयोगी आत्मा को ढूंढ रही होती है और जब डीएफ उसे मिलती है तो वो भी अपने आप में कंप्लीट हो जाती है, वो भी अपने आप को पूर्ण महसूस करती है। तो इस प्रकार दोनों ही सोल एनर्जी लेवल पर बिल्कुल इक्वल होते हैं, इनकी वाइब्रेशन फ्रिक्वेंसी बिल्कुल समान होती है, इसलिए इनके मन के भाव भी बिल्कुल समान होते हैं। और जब ये दोनों आपस में मिलते हैं तो इनका अधूरापन दूर हो जाता है, लेकिन सोल लेवल पर। सेकंड है अट्रैक्शन। twinflame journey में डीएम और डीएफ के बीच जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है अट्रैक्शन, और वो भी चुंबकीय आकर्षण वाला। दोनों एक दूसरे के प्रति एक खिंचाव को महसूस करते हैं, चाहे कितनी दूर रहें, लेकिन ये आकर्षण कभी भी ख़त्म नहीं होता। जिस प्रकार डीएफ को महसूस होता है कि वो बार-बार डीएम की ओर खींची चली जा रही है, वैसा ही डीएम भी महसूस करते हैं। लेकिन डीएम का डीएफ के लिए जो खिंचाव है वो एक तरह से शारीरिक स्तर पर होता है।
क्योंकि डीएम को थ्री लेवल पर कुछ भी दिखाई नहीं देता, वो अवेकन नहीं होते, लेकिन फाइव डी लेवल पर वो अवेकन होते हैं। इसीलिए जब डीएफ उनसे मिलती है और उन्हें वो चुंबकीय आकर्षण महसूस होता है जो सोल लेवल पर है, लेकिन वो वास्तव में थ्री डी लेवल पर देख रहे होते हैं, यानी कि वो शारीरिक स्तर पर उन्हें देख रहे होते हैं। और डीएफ की बहुत सी ऐसी बातें उन्हें पसंद आती है। हो सकता है उनकी आंखें, उनके बाल, उनके बात करने का तरीका वो उन्हें बहुत अट्रैक्ट करता है, इसलिए वो उन्हें पसंद करते हैं और उनकी ओर खिंचते चले जाते हैं। लेकिन वो इसे शारीरिक स्तर पर ही देखते हैं, हालांकि ये ये खिंचाव सोल लेवल पर होता है, इसे वो नहीं जान पाते। थर्ड है डिफरेंस। डीएम और डीएफ यानी कि शिव शक्ति बिल्कुल एक समान होते हैं, लेकिन उसके बाद भी उनमें कुछ असमानताएं होती है। वो एक दूसरे के पूरक होते हैं। जब भी वो एक दूसरे के सामने आते हैं तो उनकी कमजोरियों को पूरा करते हैं। एक की वीकनेस दूसरे की स्ट्रेंथ होती है। तो जो डीएफ होती है बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होती है, डिवाइन से कनेक्ट होती है, इमोशनल होती है। जब पहली बार वो डीएम से मिलती है तो उसे पता चल जाता है कि ये इंसान उसकी सोल से जुड़ा हुआ है, उसके लिए जो प्यार है उसे वो अनुभव कर पाती है, क्योंकि डीएफ दिल से ज़्यादा काम करती है, दिल से ज़्यादा सोचती है। पर इसके विपरीत जो डीएम होते हैं वो लॉजिकल होते हैं, तर्क वितर्क करते हैं, थ्री डी की चीज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस करते हैं, इसीलिए स्पिरिचुअल बातें उनको समझ नहीं आती। वो हमेशा मायावी दुनिया में खोए रहते हैं। मनी, गाड़ी, बंगला, लग्जरी लाइफ, यही सारी चीज़ें उनको बहुत ज़्यादा पसंद होती है और उन्हें प्रभावित करती है। इसी वजह से वो डीएफ के इस प्यार को देख नहीं पाते, समझ नहीं पाते। हालांकि उनकी सोल इसे महसूस कर रही होती है, लेकिन उनका जो दिमाग है, जो लॉजिकल माइंड का होता है, वो कभी भी इस प्यार को उन्हें स्वीकार करने नहीं देता। अगर उनका दिल ये कहे कि डीएफ से उन्हें प्यार है, तो भी उनका दिमाग इस बात के लिए इनकार करता है। फोर्थ है ट्रू लव।
डीएम और डीएफ जब भी आमने सामने आते हैं तो अनकंडीशनल लव में होते हैं, सच्चे प्यार को पहली बार महसूस कर रहे होते हैं और ये सच्चा प्यार डिवाइन का होता है, डिवाइन लव जिसे कहते हैं। और इस प्रेम की अनुभूति ऐसी होती है जिसे कोई नहीं भूल सकता, क्योंकि ये एक दिव्य अनुभूति है जो डीएम को भी याद होती है और डीएफ को भी। हालांकि डीएफ का इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए वो पहली बार में ही पता कर लेती है कि डीएम के साथ उसका जो कनेक्शन है वो अलग है और उनकी ज़िंदगी में उनका बहुत ज़्यादा रोल है। लेकिन डीएम इस बात को समझ नहीं पाते। डीएफ अपनी ओर से हंड्रेड परसेंट करती है, यानी कि अपना प्यार, दुलार, उसकी पसंद नापसंद, उसे क्या अच्छा लगता है, क्या खाना अच्छा लगता है, क्या कपड़े वो पसंद करते हैं, उसे किसी चीज़ की ज़रूरत है, तो वो सब कुछ वो पूरा करती है और इसके पीछे उसका अनकंडीशनल लव होता है। लेकिन इस प्यार को डीएम नहीं समझ पाते। ये ट्रू लव जब उनके सामने आता है तो वो डर जाते हैं, क्योंकि पहले कभी भी उन्होंने इस तरह का प्यार देखा नहीं होता। हालांकि उनकी लाइफ में उनकी फैमिली उनके लिए बड़ी प्राथमिकता होते हैं, फर्स्ट प्रायोरिटी होते हैं, वो अपने घर के लोगों को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। लेकिन उसके बाद डीएफ का जो प्यार है वो उनके लिए बहुत अलग होता है। और जब ये प्यार उन्हें मिलता है, ये केयर, ये देखभाल उन्हें मिलता है, तो उससे वो भयभीत हो जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अब मुझे भी अपनी ओर से इसको प्यार देना पड़ेगा। और यहाँ पर डीएफ जो होती है गिविंग नेचर में होती है और डीएम हमेशा रिसीव करते हैं, तो वो इस प्यार को समझते नहीं और रन करते हैं। फिफ्थ पॉइंट है कर्तव्य की बेड़ियाँ। विशेषकर जो डीएफ होती है बहुत इमोशनल होती है और जब वो डीएम से मिलती है तो वो चौबीसों घंटे उनके दिलो दिमाग में छाए रहते हैं और हर वक्त वो उन्हें याद करती है, क्योंकि वो दिल से ज़्यादा सोचती है। लेकिन इसके विपरीत जो डीएम होते हैं वो लॉजिकल होते हैं, दिमाग से ज़्यादा सोचते हैं और काम करते हैं। उनका जो उत्तरदायित्व है या जो उनका कर्तव्य है अपने लोगों के प्रति, जिसमें उनकी फैमिली, सोसाइटी, शामिल हैं, वो उनके लिए सर्वोपरि है, क्योंकि वो उनसे बंधे हुए हैं। कर्तव्य की बेड़ियाँ जिनसे वो जकड़े हुए हैं, वो चाहे कितनी भी कोशिश करे वहाँ से निकल नहीं सकते, क्योंकि उनको वैसे ही डिज़ाइन किया गया है। उनका दिल चाहे बार बार कहे कि डीएफ तुम्हें पसंद है, लेकिन उसके बाद भी वो दिमाग की सुनेंगे और दिमाग यही कहता है कि डीएफ जैसी कितनी मिल सकती है, ये उनकी सोच होती है। और उन्हें ये भी मालूम होता है कि यदि उनके घर के लोगों ने यदि उनका रिश्ता कहीं और तय किया तो उन्हें अपने घर के लोगों के विचार पर ही चलना पड़ेगा, चाहे उनको डीएफ कितनी ही पसंद क्यों ना हो, लेकिन वो उसका इनकार करेंगे, वो उसको अस्वीकार करेंगे। अब ये डीएम का कश्मकश है। उनके दिमाग में कितनी उलझने होती है ये डीएफ नहीं समझ पाती, दोनों ओर से वो उलझे रहते हैं। इसीलिए जब भी एक समय आता है कि दो चीज़ों में उन्हें चूज़ करना है, तो वो थर्ड पार्टी को चूज़ करेंगे या उनके घर के लोग जिसे पसंद करते हैं उन्हीं से वो शादी करेंगे। और यहाँ पर डीएफ हमेशा ये सोचती है कि डीएम ने उन्हें छोड़ दिया, उनको अस्वीकार कर दिया, वो उससे प्यार नहीं करते थे। लेकिन सच्चाई ये नहीं है। डीएम चाहे कितना भी अपने डीएफ से प्यार करे, लेकिन जहाँ पर स्वीकार करने वाली बात आती है वहाँ पर कर्तव्य की बेड़ियाँ होती है। उनका उत्तरदायित्व उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है और वो उसे ही चुनते हैं। इसीलिए वो डीएफ को रिजेक्ट करते हैं, थर्ड पार्टी में जाते हैं। सिक्स पॉइंट है, एनर्जी लेवल पर ढूंढते हैं। जब डीएम डीएफ को इनकार कर देते हैं, थर्ड पार्टी में चले जाते हैं, शादी कर लेते हैं, तो क्या डीएम खुश रह पाते हैं? अधिकांश डीएफ यही कहती है कि डीएम थर्ड पार्टी में खुश है, अपना जीवन बहुत आनंद से गुजार रहे हैं। लेकिन वास्तव में जो डीएम होते हैं वो थर्ड पार्टी में उनका जाना एक समझौता होता है। ऐसा नहीं कि थर्ड पार्टी बहुत इंटेलिजेंट थी, बहुत खूबसूरत थी, इसलिए वो गए।
वो सिर्फ इसलिए वहाँ जाते हैं क्योंकि एक तो उनका कर्मा अकाउंट है और दूसरा वो अपने उत्तरदायित्व से बंधे हैं। लेकिन वहाँ जाकर उन्हें वो सुकून नहीं मिल पाता, क्योंकि हर वक्त वो इस बात को याद करते हैं कि उनके डीएफ जो उनसे प्यार करती थी, अनकंडीशनल लव करती थी, वो लव, वो केयर, उनकी देखभाल, हर चीज़ उन्हें बार बार याद आता है और वो थर्ड पार्टी से उनकी कंपेयर करते हैं और वहाँ पर डीएफ का पलड़ा भारी होता है। वहाँ पर उनको पता चल जाता है कि कोई भी इंसान डीएफ के मुकाबले में नहीं है, चाहे वो कितने भी रिश्तों में चले जाएं, लेकिन डीएफ जो उनसे प्यार करती थी वो अलग था। यहाँ पर उन्हें एहसास होता है और ये एनर्जी लेवल पर होता है, क्योंकि डीएम यानी कि एक हाई वाइब्रेशन की एनर्जी, और यदि वो किसी कार्मिक के पास जाते हैं, सोलमेट के पास जाते हैं, तो उनसे उनकी एनर्जी मैच नहीं होगी। तो यहाँ पर उनको अधूरापन फील होगा। फिर उनकी सोल अपनी ट्विन को ढूंढेगी, यानी कि डीएफ को ढूंढेगी। तो यहाँ भी वैसी ही बात होती है, डीएम की सोल भी अपनी डीएफ को ही ढूंढ रही होती है, इसीलिए उनमें सुकून और चैन नहीं होता। यहाँ पर मैं एक और महत्वपूर्ण बात आपको बता दूं कि जो डीएफ ये कहती है कि हमारे डीएम ने किसी और से शादी कर ली और वो बहुत खुश है, उनकी ज़िंदगी बहुत अच्छे से चल रही है, ऐसा होना कुछ कारणों से हो सकता है। यदि डीएफ ने खुद पर काम नहीं किया, खुद को हील नहीं किया, बैलेंस नहीं किया, कंप्लीट नहीं किया, तो दूसरी ओर उसे डीएम का चेहरा या डीएम की ज़िंदगी ऐसी ही दिखाई देगी, वो थर्ड पार्टी में मगन दिखाई देंगे। और दूसरी बात यह है कि यदि वो सोच रही है कि ये twinflame journey है और डीएम थर्ड पार्टी में जाकर खुश है, तो ये बिल्कुल गलत है। हो सकता है कि आप किसी twinflame journey में नहीं बल्कि किसी सोलमेट जर्नी में हो और आपके ट्विन अपने सोलमेट के साथ अपनी एक अच्छी लाइफ बिता रहे हों, क्योंकि twinflame journey का मतलब है कि दोनों ही सोल एक दूसरे के लिए एक समान भाव रखती है, खुशी को भी और दुख को भी। अगर डीएफ को ये फील होता है कि वो डीएम के बिना अधूरी है, तो डीएम को भी वैसा ही फील होता है, उनको भी अधूरापन महसूस होता है, क्योंकि इस जर्नी में प्यार कभी भी एक तरफा नहीं होता, दोनों ओर से बराबर का प्यार होता है, दोनों ही एक ही भावना को महसूस करते हैं। तो ये बताइए कि डीएम थर्ड पार्टी में जाकर कैसे खुश रह सकते हैं?
यदि उनकी सोल डीएफ से जुड़ी हुई है तो उनको दूसरों के साथ रहकर सुकून कैसे मिल सकता है? सेवन्थ पॉइंट है, डीएम अपनी डीएफ को ढूंढते हैं। जिस प्रकार डीएफ अपने डीएम को ढूंढती है, उसी प्रकार डीएम भी अपने डीएफ को ढूंढते हैं। डीएम का एक प्रकार से कहा जाए कि एक ईगो भी होता है कि उन्हें ऐसा लगता है कि डीएफ की तरह उन्हें कई मिल जाएंगी। यही थॉट्स उन्हें थर्ड पार्टी में लेकर जाता है और जब वो प्यार, वो केयर वहाँ नहीं मिलता तो वो उसको कंपेयर करते हैं, फिर वो अपनी डीएफ को याद करते हैं, क्योंकि जिस प्रकार डीएफ उनके लिए समर्पित थी, वो प्यार, वो केयर, वो इमोशंस जो वो उसे देती थी, अब वो उन्हें नहीं मिलता, वो वैल्यू उन्हें नहीं मिलती। हालांकि डीएम अपनी चॉइस पर वहाँ गए थे, लेकिन वहाँ जाकर उन्हें कुछ भी नहीं मिलता, क्योंकि उनके विचारों की या उनकी भावनाओं की सामने वाला कद्र नहीं करता, क्योंकि थर्ड पार्टी ही उनको ट्रिगर करती है। अब यहाँ पर जब वो ट्रिगर होते हैं तो उनको अपनी डीएफ की याद आती है। डीएफ को वो अपने सपनों में देखते हैं, विजन्स में देखते हैं, बार-बार उन्हें मिस करते हैं और यही सोचते हैं कि उन्होंने डीएफ को इनकार क्यों किया, क्योंकि वो अब एक ऐसे स्थान पर है जहाँ पर वो डीएफ को नहीं अपना सकते और वो एक ऐसा बंधन है और इस वजह से वो बड़े अपराध बोध में होते हैं। तो इस प्रकार ये सारी बातें हैं, जैसे कि डीएम अपने डीएफ को याद भी करते हैं, उन्हें प्यार भी करते हैं और सोल लेवल पर सारी बातों को महसूस करते हैं, पर थ्री डी लेवल पर वो उसे स्वीकार नहीं कर पाते क्योंकि उनका थ्रोट चक्र बंद होता है। और जो डीएफ होती है बहुत इंट्यूटिव होती है, उनका हार्ट चक्र और थर्ड आई एक्टिवेट होता है, इसीलिए वो इस सोल कनेक्शन को पहचान जाती है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये होती है कि डीएफ इमोशनल होने की वजह से अपनी सारी भावनाओं को एक्सप्रेस कर देती है डीएम के सामने, और इसकी वजह से डीएम को एनर्जी मिल जाती है और वो रन करने लगते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी नहीं जानता कि ये twinflame journey एनर्जी का गेम है। जितना ज़्यादा आप दूसरे के बारे में सोचेंगे, आपकी एनर्जी फ्लो होती जाती है और इसी वजह से एनर्जी अनबैलेंस होती है और एक रन करता है और दूसरा उसे चेस करता है। हालांकि डीएम डीएफ को उतना ही प्यार करते हैं जितना डीएफ उन्हें करती है। बस इल्यूज़न ये है कि डीएफ को हमेशा ये लगता है कि वो डीएम से ज़्यादा प्यार करती है, हर वक्त उसके बारे में सोचती है। हालांकि डीएम डीएफ के बारे में सोचते हैं, लेकिन जो उनका कर्तव्य है, जो उनका उत्तरदायित्व है, वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा ईमानदार होते हैं और इसीलिए वो अपने कर्म क्षेत्र में रहकर उस उत्तरदायित्व को पूरा करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि वो डीएफ को भूल गए, क्योंकि सोल लेवल पर दोनों एक होते हैं, एनर्जी लेवल पर दोनों इक्वल होते हैं और जो सोल टू सोल कनेक्शन है वो दोनों को एक दूसरे से बांधे रखता है। हालांकि डीएफ इसे जानती है, इस सोल कनेक्शन को, बस डीएम इसे नहीं जानते। लेकिन जब डीएम डीएफ से दूर हो जाते हैं तब उनकी वैल्यू, उनकी अहमियत उनको पता चलती है, तब वो इस ट्रू लव को समझ पाते हैं। तो इस प्रकार डीएम और डीएफ का कनेक्शन होता है। तो इस प्रकार डीएम का अपने डीएफ के लिए जो प्यार है वो बहुत अलग है, अनोखा है। हालांकि वो महसूस सब कुछ करते हैं, बस कह नहीं पाते। और इसी बात को डीएफ को समझना है और वो तभी समझ पाती है जब वो फाइव डी में पहुंच बनाती है, क्योंकि डीएम फाइव डी में हमेशा अवेकन होते हैं, क्योंकि ये सोल टू सोल कनेक्शन है। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।